आज आवाज क्यों कम है आपकी?
रिकॉर्डिंग चालू कर दी हुई।
DRAVYA SANGRAH ग्रंथ का स्वाध्याय चल रहा है और द्रव्य संग्रह के स्वाध्याय में तृतीय अध्याय चल रहा है। रत्नत्रय, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र्य तीनों मोक्ष मार्ग हैं, ऐसा यहाँ पर प्रसंग चल रहा है। तो कल सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र्य तीनों मोक्ष के मार्ग हैं, ऐसा बताया और दर्शाया गया था। अब उसी के बाद में आगे की चर्चा प्रारंभ होती है। अध्यात्म की भाषा यहीं से चालू हो जाती है, क्योंकि ये द्रव्य संग्रह ग्रंथ द्रव्यानुयोग का ग्रंथ है और द्रव्यानुयोग का ग्रंथ होने से मतलब है द्रव्य की चर्चा करता है, मुख्य द्रव्य की चर्चाएं करता है, पर्याय से रहित की चर्चा करता है। तो देखिए समय सार का सार आपके बीच में आने वाला है। आचार्य भगवंत कहते हैं, रैणतयम न वट्टई अप्पाणम मुयुत्तु अन्न दवि अम्मी तम्मा तत्तीयमय्य होदिहु मोक्षस्य कारणम आदा। रैणतयम न वट्टई अप्पाणम मुयुत्तु अन्न दवि अम्मी तम्हा तत्तीयमय्यु होदिहु मोक्षस्य कारणम आदा। अब इसके पूर्व जो बताया था कि निश्चय सम्यक दर्शन क्या है, तीनों से युक्त जो अपनी आत्मा है वही रत्नत्रय है, वही मोक्ष मार्ग है। तो यहाँ पर उसी बात को स्पष्ट कर रहा है, रैणतयम न भट्टई, रैणतय मन रत्नत्रय नहीं रहता है काय में, कहते अप्पाणम युत्तु, आत्मा को छोड़कर अन्य कोई पदार्थ में अन्य द्रव्यम्मी, अन्य जो द्रव्य हैं उन द्रव्यों में रैणतयम न वट्टई रत्नत्रय नहीं रहता है। कहने का अभिप्राय यह है कि जो सात तत्व बताए गए, जो पदार्थ बताए गए हैं, उन द्रव्य पदार्थ और तत्वों में केवल पहला वाला जो जीव तत्व है उसी में ही सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र पाए जाते हैं। अन्य जो द्रव्य हैं उन अन्य द्रव्यों में सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र ये नहीं पाए जाते हैं।
तो रहना तयम न बट्टई, रत्नत्रय नहीं रहता है कहाँ? अपाणम युत्तु, जो अपनी आत्मा है, जीव द्रव्य है, उस जीव द्रव्य को छोड़कर अन्य द्रव्यमी, अन्य जो द्रव्य है उन द्रव्यों में रत्नत्रय न बट्टई, रत्नत्रय नहीं रहता है, यानी कि रत्नत्रय नहीं पाया जाता है। इसलिए तम्मा माने इसीलिए तत्तीयमयु, उन तीनों से युक्त जो आधा माने आत्मा है, माने सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र से युक्त जो आत्मा है, वास्तव में वही मोक्ष से कारणम होदी। वे आत्मा ही मोक्ष का कारण होती है, ऐसा जानना चाहिए। कहने का अभिप्राय ये है कि एक जो जीव द्रव्य अपना है, जो आत्मा अपनी है, वो आत्मा में ही सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र पाए जाते हैं, अन्य द्रव्यों में नहीं। तो इन तीनों से युक्त जो हमारी आत्मा है वही वास्तव में मोक्ष का कारण है। इसमें कहीं कोई संशय वाली बात नहीं है। हमारी आत्मा ही मोक्ष का कारण है, हमारी आत्मा को ही मोक्ष की प्राप्ति होनी है, अन्य किसी को मोक्ष की प्राप्ति नहीं होनी है। लेकिन हमारी जो आत्मा है वो अपने सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र रूपी रत्नत्रय को भूल बैठा है।
म्यूट हो गए भैया जी।
तो जो रत्नत्रय है, सम्यक दर्शन है, जो रत्नत्रय है, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र, ये तीनों जो हैं वो आत्मा में ही है। लेकिन आत्मा में है ऐसा कहने से नहीं होते हैं। जब तक हमारे पास में व्यवहार रूप में सम्यक दर्शन नहीं आएगा, जब तक हमारे पास में व्यवहार रूप में सम्यक ज्ञान नहीं आएगा, जब तक हमारे पास में व्यवहार रूप में सम्यक चारित्र नहीं आएगा, तब तक हम भले ही कहते रहे कि आत्मा में है, आत्मा तीनों से युक्त जो आत्मा है वही मोक्ष का कारण है। लेकिन भाई स्पष्ट भी तो दिखना चाहिए।
बाहर प्रैक्टिकल रूप में भी तो होना चाहिए। कहने से काम नहीं होता है। जो चीज प्रैक्टिकल की है वो चीज हमारे प्रैक्टिकल में आना बहुत जरूरी है। लेकिन हम लोग जो हमारे अंदर रत्नत्रय का स्वरूप है, जो हमारे अंदर रत्नत्रय का स्वभाव है, लेकिन जब क्रोध, मान, माया, लोभ ये जब हमारे ऊपर हावी होते हैं तो उस समय हम भूल जाते हैं कि मेरी आत्मा तो सम्यक दर्शन से युक्त है, मेरी आत्मा में सम्यक ज्ञान है, मेरी आत्मा में सम्यक चारित्र है, मेरी आत्मा रत्नत्रय से युक्त है। ऐसा चिंतन मनन इस जीव को प्रतिकूलताओं में करना चाहिए। कोई चीज हमें हमारे अनुकूल नहीं होती तो हम भूल जाते हैं कि हम रत्नत्रय धानी हैं, हमारे अंदर सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र तीनों हैं। ये उसी समय भी आपको याद रखना चाहिए कि हे आत्मन, तेरी आत्मा सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र इन तीनों से युक्त है। और जो सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र से युक्त होता है, वह आत्मा दूसरों के शब्दों से अपनी आत्मा के परिणामों को खराब नहीं करता। आज जो कुछ होता है, हमारे अनुकूल यदि कोई चीज नहीं होती है, हम भूल जाते हैं कि हम रत्नत्रयधारी है। अरे भैया ठीक है, आपको सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र नहीं है, लेकिन जब प्रैक्टिकल की बात आती है उस समय यदि आप समझ लें कि मेरे पास में सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र है, तो आपके कभी भी परिणाम राग द्वेष रूप नहीं हो सकते। राग द्वेष रूप जब परिणाम हमारे और आपके बनते हैं, बस उसी समय दुख, क्लेश और संक्लेशता उत्पन्न होती है। आचार्य भगवंत कितनी अच्छी बात कह रहे हैं कि तम्मा तत्तीय मयु, उन तीनों से युक्त जो आपकी और हमारी आत्मा है, वास्तव में वही रत्नत्रय है। ऐसे सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र को आप और हम अपने जीवन में उतारने की कोशिश करें। व्यवहार सम्यक दर्शन जब तक आपको हमको नहीं होगा, व्यवहार सम्यक ज्ञान जब तक हमको और आपको नहीं होगा, और व्यवहार सम्यक चारित्र जब तक हमको और आपको नहीं होगा, तब तक आपको निश्चय सम्यक दर्शन, निश्चय सम्यक ज्ञान और निश्चय सम्यक चारित्र की प्राप्ति होने वाली नहीं है। आप गाथा में भले पढ़ लिए कि उन तीनों से युक्त जो आत्मा है वही रत्नत्रय है, लेकिन रत्नत्रय से युक्त जो आपकी आत्मा है तो उसकी परिणति भी उस प्रकार की होना चाहिए।
परिणति तो आपकी रत्नत्रय रूप है नहीं, परिणति तो आपकी विशुद्ध है नहीं। थोड़ा सा वातावरण प्रतिकूल होता है तो पता नहीं आपकी वो सम्यक दर्शन, वह सम्यक ज्ञान, वह सम्यक चारित्र कहाँ पलायन हो जाता है, समझ में नहीं आता। इसलिए भव्य जीवो, हमें सच्चे देव शास्त्र गुरु के प्रति बहुमान, विश्वास, आस्था, श्रद्धा ये रखते हुए कभी देव शास्त्र गुरु के अतिरिक्त कभी किसी को नमस्कार स्वप्न में भी नहीं करना चाहिए। स्वप्न में भी उनके प्रति बहुमान का भाव नहीं होना चाहिए। अगर स्वप्न में भी आपके प्रति अन्य देवी देव अगर हावी हो रहे हैं, आपके आत्म तत्व से विचलित कर रहे हैं, तो जब आपका व्यवहार सम्यक दर्शन ही नहीं होगा तो निश्चय सम्यक दर्शन आपको हो कैसे सकता है। जिसके प्रति हमारा श्रद्धा भाव है, जिसके प्रति हमारा विश्वास है, ऐसे परमात्मा को थोड़ा ठोक लीजिए, बजा लीजिए, चेक कर लीजिए। क्योंकि जब तक हमारा परमात्मा हमें वीतराग रूप में नजर नहीं आएगा, जब तक परमात्मा की आपको सही जानकारी नहीं होगी, तब तक आप सरागता को ही परमात्मा समझ बैठेंगे। वास्तव में वीतरागता जहां पर है, ऐसे पंच परमेष्टि की आराधना जहां है, ऐसे जिनवाणी के प्रति बहुमान जहां पर है, वह जीव नियम से व्यवहार सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र को प्राप्त होता है और होना भी चाहिए। लेकिन आज शरीर की परिस्थिति सामने वाले की यदि अनुकूल नहीं है तो उसको अपनी कमजोरी को बताना चाहिए कि भाई मेरे शरीर की क्षमता नहीं है, मेरे अंदर ये योग्यता नहीं है, जिसके कारण मैं सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र रूप रत्नत्रय को प्राप्त नहीं हो पा रहा हूं। पर व्यवहार रत्नत्रय के बिना कभी निश्चय रत्नत्रय उत्पन्न होने वाला नहीं है। ये श्रद्धान और विश्वास आपके जहन में होना चाहिए कि जब तक व्यवहार की चीजें हमारे पास में नहीं आएंगी, जब तक व्यवहार रूप हमारी आत्मा परिणत नहीं होगी, तब तक निश्चय रत्नत्रय की प्राप्ति होने वाली नहीं है। इसलिए यहाँ पर आचार्य भगवंत जो कह रहे हैं तत्तीय मयो अप्पा होदियु, उन तीनों से युक्त आत्मा ही आपकी रत्नत्रय है, वही मोक्ष का कारण है। तो इसमें कहीं कोई संशय वाली बात नहीं है कि हमारी आत्मा ही रत्नत्रय से युक्त है। पर रत्नत्रय से युक्त होते हुए रत्नत्रय के कार्य भी तो दिखना चाहिए, आपके कसायों की मंदता भी तो दिखना चाहिए, आपकी परिणति वीतराग रूप तो होना चाहिए। परिणति आपकी वीतराग रूप नहीं, क्रोध आदि कसाएं आपकी नाक पर बैठी हुई हैं, और उसके बाद में कहो कि मैं अहम रत्नत्रय स्वरूपो हम, अहम रत्नत्रय स्वरूपो हम। तो भैया आपके ऐसे गुनगुनाने से कभी आप रत्नत्रयधारी हो नहीं सकते हैं। वह रामचंद्र जी का नाम ले रहा है, तोता बार बार राम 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 कह रहा है, लेकिन उसको रामचंद्र जी का भी बोध नहीं है कि कौन से रामचंद्र जी हैं और कौन सी सीता जी हैं। तो ये अपने को ध्यान रखना है भाई, आत्म तत्व हमारा है। आत्म तत्व में जब विकार उत्पन्न होता है, आत्म तत्व में जब क्रोध आदि कसाय उत्पन्न होती हैं, तो निमित्त की तरफ हमारी दृष्टि क्यों जाती है और हम अपने आत्म तत्व को क्यों भूल जाते हैं? हमें अपने आत्म तत्व को नहीं भूलना है। यही बात बताने के लिए आपको कहा जा रहा है कि तम्मा तत्ती मयु होदी, उन तीनों से युक्त जो आपकी आत्मा है वही सम्यक दर्शन है, वही सम्यक ज्ञान है, वही सम्यक चारित्र है और वही मोक्ष का कारण है, वही मोक्ष का मार्ग है। ऐसा समझना चाहिए। अब यहाँ पर आचार्य भगवंत आपके बीच में कह रहे हैं कि आत्म प्रतीति रूप जो आत्मा का गुण है, प्रतीति रूप माने अनुभव रूप, जो आत्मा का गुण है उसे सम्यक दर्शन कहते हैं। ध्यान रखना, जो आत्म प्रतीति रूप जो आत्मा का गुण है उसे सम्यक दर्शन कहता है, कहा गया है। ये अध्यात्म भाषा का सम्यक दर्शन है। ना ये परिभाषा चरणानुयोग की है, ना ये परिभाषा द्रव्यानुयोग की है, ना ये परिभाषा प्रथमानुयोग की है, ना परिभाषा करणानुयोग की है। ये कहीं आपको नहीं मिलने वाली आत्म प्रतीति रूप जो आत्मा का गुण है उसे सम्यक दर्शन कहते हैं। अब प्रश्न ये आएगा कि आत्म प्रतीति रूप तो मिथ्या दृष्टि को भी होती है, एक इंद्रिय जीव को भी अपनी आत्मा की प्रतीति है, तो उसको आत्मा की प्रतीति होने पर उस एक इंद्रिय जीव को, दो इंद्रिय जीव को सम्यक दर्शन नहीं हो सकता है।
आत्म परिज्ञान रूप जो आत्मा का गुण है उसे सम्यक ज्ञान कहते हैं, और जो आत्मा में रमण करने रूप आत्म गुण को सम्यक चारित्र कहते हैं। लोगों ने प्राय करके यही परिभाषाओं को रट रखा है, याद कर लिया है कि आत्मा में रमण करने रूप जो आत्मगुण है उसको सम्यक चारित्र कहते हैं। तो वो यही कहते हैं कि हमारे पास तो सम्यक चारित्र है क्योंकि हम आत्मा में रमण कर रहे हैं, और ये बाहर दिखने वाले सम्यक चारित्र वाले सम्यक चारित्र नहीं है क्योंकि ये बाहर में दिख रहे हैं, बाहर में लगे हुए हैं। कितनी बड़ी भूल इस जीव की है। इस जीव को ये नहीं पता है कि सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र जब होता है तो बाहर का परिग्रह पहले छूटता है, अंतरंग का परिग्रह बाद में। जब तक बहिरंग का परिग्रह जो आपका है वो नहीं छूटेगा तब तक आपको सील लगने वाली नहीं है, तब तक आपको मान्यता प्राप्त होने वाली नहीं है। तो इसलिए आत्मा में रमण करने रूप जो आत्मा का गुण है उसको सम्यक चारित्र कहते हैं। तो ये आत्मा में रमण तो मिथ्या दृष्टि जीव भी करता है, अज्ञानी जीव भी करता है, जो नहीं जानता है वीतराग भगवान के स्वरूप को, वो भी आत्मा में रमण करता है, पर उसका रमण सम्यक चारित्र नहीं है। ये अपने को ध्यान रखना है। इसीलिए रत्नत्रय आत्मा में ही है, ये तो पक्की बात है, अन्य द्रव्यों में नहीं पाया जाता। और साधन अवस्था में रत्नत्रय मोक्ष का कारण या मार्ग है, बिल्कुल सही है। अगर उसका साधन करेंगे तभी तो उस अवस्था में रत्नत्रय मोक्ष का कारण है। तो सिद्ध अवस्था में यही रत्नत्रय मोक्ष रूप कार्य में साध्य बन जाता है। एक साधन होता है और एक साध्य होता है, एक कारण होता है और एक कार्य होता है। तो जब सिद्ध अवस्था प्राप्त हो जाती है और सिद्ध अवस्था में रहने वाले जीवों को भी रत्नत्रय है, तो वह रत्नत्रय मोक्ष नहीं चाहिए उनको, उनको तो मोक्ष की प्राप्ति हो चुकी है। तो जो सिद्ध अवस्था में यही रत्नत्रय मोक्ष रूप कार्य या साध्य बन जाता है कि माने कि अब तो हमें लक्ष्य की प्राप्ति हो ही चुकी है। अब देखिए कितने अच्छे अच्छे दृष्टांत यहाँ पर दिए जा रहे हैं कि जिस प्रकार कर्पूर, अजवाइन, सत्व, पेपरमेंट, अब ये तीनों को मिला दीजिए तो अमृत धारा बन जाती है। कि कर्पूर और अजवाइन और सत्व पेपरमेंट से अमृत धारा बनाते हैं, इन तीनों को जब योग अनुपात से मिलाते हैं, योग अनुपात का मतलब है बराबर बराबर, न कम न ज्यादा। जितनी जितनी चीजें उस अनुपात से मिलाते हैं तब वे तीनों अमृत धारा के लिए कारण बनते हैं, क्योंकि तीनों धीरे धीरे पिघलकर अमृत धारा रूप में परिणमन कर लेते हैं। एक साथ नहीं पिघलते, अपने आप पिघलते हैं। एक डिब्बे में पेपरमेंट रखा हो, एक एक में अजवाइन रखी हो, एक में कपूर रखा हो, अगर ये तीनों अलग अलग रखे हुए हैं तो कुछ नहीं होने वाला, कुछ भी नहीं बनेगा। लेकिन जब तीनों का संयोग हो जाता है, तीनों एक रूप को प्राप्त होने लगते हैं, तो तीनों अपने आप पिघलने लगते हैं। तो अनुपात से मिलते तो तीनों अमृत धारा के लिए कारण बनते हैं, क्योंकि तीनों धीरे धीरे पिघलकर अमृत धारा रूप में परिणमन कर लेते हैं। जब अमृत धारा रूप परिणमन कर लेते हैं तब कार्य रूप हो जाते हैं, और अमृत धारा बनने के पहले तीनों कारण थे। ध्यान रखना, जब तक अमृत अमृत धारा नहीं बनी है तब तक वे तीनों कारण हैं, और जब रत्न अमृत धारा बन गई तब उसे कार्य कहते हैं। किंतु अमृत धारा बनने पर कार्य हो गए हैं। इसी प्रकार रत्नत्रय भी मोक्ष के पहले कारण है, कारण रूप होता है। और फिर जब जीव को फिर मोक्ष में स्वयं कार्य रूप परिणमन कर लेता है, ऐसा जानना चाहिए। यानी कहने का अभिप्राय ये है कि ये रत्नत्रय से युक्त जो आपकी आत्मा है, वास्तव में वही मोक्ष का कारण है, अन्य कोई चीज मोक्ष का कारण नहीं है। यहाँ मोक्ष के स्वरूप को समझकर, मोक्ष के अस्तित्व को समझकर उस रूप यदि हमारी परिणति होती है तो हम उस गंतव्य स्थान को प्राप्त कर सकते हैं जो हमारा लक्ष्य है। हमारा लक्ष्य, आपका लक्ष्य, सबका लक्ष्य एक है, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र को प्राप्त करके उस रत्नत्रय की साधना करके उस आत्म तत्व को प्राप्त किया जाए। क्योंकि आत्म तत्व इस सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र के अभाव में कभी भी उत्पन्न होने वाला नहीं है। यदि आपने व्यवहार रत्नत्रय को धारण कर लिया है, दिगंबर मुनि महाराज हैं, कभी कोई प्रतिकूलता आती है, थोड़ा गुस्सा हो जाते हैं, लेकिन वह गुस्सा उनका स्थायी रूप में नहीं रहता है कि बोलना ही बंद कर दें।
ऐसे ही हमारा जो गुस्सा है, हमारा जो स्वभाव है, वह मुनि महाराज के समान। पहले तो कुछ बात होना ही नहीं चाहिए, हो जाए तो भूल जाना चाहिए। तो बाहर की जो कसायों की परिणति है, उन बाहर की कसायों की परिणति से आपको बचना है। और जब आप तीनों की परिणति से बचेंगे तभी आपके मोक्ष का अस्तित्व हो सकता है, ऐसा जानना चाहिए। इस प्रकार ये सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र से युक्त जो हमारी आत्मा है, वास्तव में वही मोक्ष का मार्ग है। ये सही है, लेकिन हमारा जीवन और आपका जीवन उस व्यवहार सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र को प्राप्त करने के लिए उत्सुक होना चाहिए। बस आज का समय आपका हो गया, एक गाथा का स्वाध्याय आपका हो गया। शेष चर्चाएं आपसे अगले सत्र में की जाएगी। तब तक के लिए जय जिनेंद्र, वंदना, यथायोग अभिवादन।